Taxonomy and ecology of white flies. White flies is an important insect which destroy many agriculture crops and fruits. अगर हम वाइट फ्लाई की बात करें तो इसके अंदर तकरीबन 1550 से भी ज़्यादा स्पीशीज़ हैं। इसकी हम Taxonomy की बात करें तो ये फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करती हैं, क्लास इंसेक्टा है इसकी और इसका जो ऑर्डर है वो हेमिप्टेरा है। अगर हम पाकिस्तान के अंदर बात करें तो पाकिस्तान के अंदर तकरीबन इसकी 70 के करीब स्पीशीज़ हैं जो अभी तक रिपोर्ट हुई हैं। उसके अलावा ये एक कॉस्मोपॉलिटन इंसेक्ट है। कॉस्मोपॉलिटन इंसेक्ट से मुराद है जिसकी जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो वर्ल्ड वाइड हो, but they are most abundant in tropical and sub tropical countries of the world. उसके अलावा इनको वाइट फ्लाइज क्यों कहते हैं? Why called white flies? White flies appearance of adult due to deposition of wax on the body and wings. अगर इस स्लाइड का हम देखें तो जो वाइट फ्लाई की जो बॉडी है उसके जो विंग्स और बॉडी के ऊपर जो वाइट कलर की वैक्स है वो डिपॉजिट होती है, जिसकी वजह से वो वाइट नजर आती है, इस वजह से इसको हम वाइट फ्लाई कहते हैं। उसके अलावा जो अडल्ट वाइट फ्लाइज हैं they are small. इनके साइज की बात करें तो एक से दो मिलीमीटर इनकी लेंथ हो सकती है। इनके जो अडल्ट का जो विंग स्पैन है ये तीन मिलीमीटर से कम होता है। उसके अलावा ये yellow body and two pairs of white wings, यानी बॉडी की जो कलरेशन है वो लिटिल बिट येलोइश होती है और इनके जो विंग्स हैं वो वाइट कलर के होते हैं और इनकी जो आईज हैं वो कंपाउंड आईज हैं और उनका जो कलर है वो रेड है, जैसा कि इस स्लाइड के अंदर दिखाया गया है। उसके अलावा इनके माउथ पार्ट्स की बात करें तो they have sucking and piercing mouth part और इसके जो दोनों सेक्सेस हैं यानी both sexes have functional mouth parts and pair of functional membranous wings. इनके जो निम्फ्स हैं they are semi transparent, लेकिन बाद में वो येलोइश या फिर पेल ग्रीन कलरेशन अटेन कर लेते हैं। उसके बाद इनकी जो बॉडी है उसके ऊपर हमने देखा कि वैक्स की एक लेयर मौजूद होती है, ये इनकी बॉडी के ऊपर और विंग्स के ऊपर दोनों पे मौजूद है, इसी वजह से इनको वाइट फ्लाई कहा गया। उसके बाद produce large quantity of honey dew, यानी जब प्लांट के ऊपर ये फीड कर रहे होते हैं उसका सैप सक करते हैं तो उसके साथ साथ ये हनी ड्यू सिक्रीट करते हैं।
ये हनी ड्यू क्या है? ये एक शुगरी सब्सटेंस है। अब उससे क्या होता है, एक तो ये पौधे के ऊपर खुद फीड कर रहे होते हैं, उसके अलावा हनी ड्यू प्रोड्यूस करके ये फंगस को अट्रैक्ट करते हैं, तो उस पौधे के ऊपर फंगस का अटैक भी हो जाता है। उसके अलावा इसकी अगर हम बात करें तो इसकी जो होस्ट रेंज है वो बहुत ब्रॉड है। तकरीबन 160 डिफरेंट किस्म के जो प्लांट्स हैं उनके ऊपर वाइट फ्लाई अटैक कर सकती है। ये पॉलीफेगस है। पॉलीफेगस से मुराद है कि ये मुख्तलिफ किस्म के जो प्लांट्स हैं उनके ऊपर फीड कर सकती है। उसके अलावा जो कॉमन प्लांट्स हैं ये फील्ड क्रॉप्स के ऊपर अटैक कर सकती है, ये फ्रूट ट्रीज के ऊपर अटैक कर सकती है, वेजिटेबल्स के ऊपर, ऑर्नामेंटल प्लांट्स और वीड्स, कॉटन के ऊपर, मैंगो के ऊपर, इन तमाम जो प्लांट्स हैं उनके ऊपर वाइट फ्लाई काफ़ी ज़्यादा तादाद के अंदर हो सकती है। उसके अलावा ये एक बहुत ही नटोरियस किस्म का पेस्ट है और साल के अंदर इसकी काफ़ी सारी जनरेशन्स होती हैं। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट इसके अंदर जो प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से ये इंसेक्टिसाइड के ज़रिए भी कंट्रोल नहीं हो रही, वो इंसेक्टिसाइड रेजिस्टेंस का मैकेनिज्म है। यानी इनके अंदर ये सलाहियत मौजूद है कि इंसेक्टिसाइड के इफेक्ट को ये ज़ायल कर देती हैं, क्योंकि इनके अंदर इंसेक्टिसाइड को डिग्रेड करने का मैकेनिज्म डेवलप हो गया है, तो ये काफ़ी रेजिस्टेंट ग्रुप है। उसके अलावा ये ना सिर्फ खुद जो है डैमेज काज करती है पौधे को डायरेक्टली, बल्कि इनडायरेक्ट डैमेज भी काज करती है, क्योंकि ये बहुत सारे जो डिजीज काजिंग ऑर्गेनिज्म है उनके स्प्रेड का सबब भी बन सकती है। मसलन cotton leaf curl virus, sweet potato mild mottle virus, yellow dwarf disease, ये तमाम डिजीजेस प्लांट्स के अंदर फैलाने के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। उसके अलावा they inject toxic saliva which result in the plant disorders. इनकी बॉडी से जो सलाइवा पैदा होता है वो काफ़ी टॉक्सिक होता है और पौधे के अंदर बहुत सारी एबनॉर्मेलिटीज का सबब बनता है। अब इसकी जो फीमेल है ये तकरीबन 10 से 50 एग्स ले करती है अपने लाइफ टाइम के दौरान। उसके अलावा इसके जो एग्स हैं they are fairy rings like. यहाँ पे अगर हम देखें तो इसके एग्स जो है ये रिंग की फॉर्म के अंदर ले करती है। उसके अलावा egg hatch into a mobile crawler after six to eight days. यहाँ पे अगर हम देखें तो ये एग से हैचिंग हुई और इससे क्रॉलर।
ये पहली स्टेज है, ये क्रॉल कर सकते हैं, ये मूव कर सकते हैं। उसके अलावा ये जो क्रॉलर्स होते हैं they settle at feeding site. अगर कोई पौधा अवेलेबल है, खासतौर पर पौधे की जो अर्ली स्टेजेस यानी उसके नई जो कॉम्पलें होती हैं उनके ऊपर ये फीड करते हैं, तो वहां पे जाके ये सेटल हो जाते हैं and lose the ability to walk. उसके बाद ये सेटल होके मुख्तलिफ इंस्टार से होते हुए first instar, second instar, third instar और फिर उसके बाद ये प्यूपे के अंदर कन्वर्ट होते हैं और ये प्यूपा अल्टीमेटली अडल्ट के अंदर कन्वर्ट होता है। और आमतौर पर ये 18 से 28 डेज के अंदर अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करते हैं। उसके बाद इसको कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे नेचुरल जो प्रीडेटर्स हैं या नेचुरल एनिमीज का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अंदर जो इसके नेचुरल प्रीडेटर्स हैं उसके अंदर बर्ड्स शामिल हैं, उसके अंदर स्पाइडर्स शामिल हैं, उसके अंदर लेस विंग शामिल हैं, उसके अंदर hover flies, ground beetles, mirid bugs और डेमसल बग्स शामिल हैं। ये तमाम बायो कंट्रोल एजेंट्स इसको कम करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं।